भारत और न्यूजी लैंड के बीच तीन वंडे मैचों की सीज़ का तीसा और अंतिम वंडे मुकावला समाप्त हो गया इस मैच में भारत ने सुम्मन गिल और रोहित सर्मा की सतकिय पारी के दम पर न्यूजी लैंड के सामने 380 रन का अस्कूर ख़़ा किया इस मैच में रोहित सर्मा और सुम्मन गिल ने 212 रन की आपनिंग साज़दारी की रोहित सर्मा 101 रन बना कर पवेलियन लौट गए तो सुम्मन गिल 78 गेंद पर 102 रनों की पारी खेल कर आउट वे बिराट कोली ने 36 और हार्दिक पांडिया ने 54 रनों का महतपुर्ण योगदान दिया भारतिय टीम इस मैच में निर्धारित 50 रन में 9 विकेट के नुक्सान पर 385 रन का अस्कूर ख़़ा किया और न्यूजी लैंड को जीतने के लिए 386 रन का लक्ष दिया इस लच्ष को साधने के लिए जब नुजी लैंड के तरफ से फीने लन और डेवेन कॉनबे की जोड़ी मैदान पर उतरी तो पहले ही ओबर में हार्दिक पांडिया ने फीने लन को बोल्ड कर नुजी लैंड को पाला जटका 0 रन के अस्कूर पर दिया लेकिन उसके बाद डेवेन कॉनबे और हेंडरी निकोलस मैदान पर डट गए और दोनों ने मिलकर 106 रन की साज़दारी कर डाली हेंडरी निकोलस ब्याली सन बढ़ा कर कुलदी प्यादव का सिकार बने तो दूसरे चोड़ पर डेवेन कॉनबे ने सांदार बले बाजी करते हुए अपना सतक पूरा किया उम्रान मलिक ने 138 सन के नीजी असकोर पर डेवेन कॉनबे को रोईज सर्मा के हाथो कैच आउट करा कर डेवेन कॉनबे की पारी का अंत कर दिया उसके बाद माइकल बेसबेल ने नीजी लैंड को लग्ष तक पहुचाने का परियास किया लेकिन 26 अन बढ़ा कर कुलदी प्यादव का सिकार बन गए और नीजी लैंड का स्कोर 209 पर साथ हो गया 289 जाते जाते नीजी लैंड ने अपना आठमा विकैट भी खो दिया नीजी लैंड की पुरी टीम 295 रन पर ओल आउट हो गई और भारत इस मैच को 90 रन से जीत कर इस सीज को 3-0 से जीत लिया है अब इसके बाद T20 सीज आरंभ होगी